हेलो दोस्तों, welcome to fundamental trader. आज के इस वीडियो में मैं भेल के स्टॉक को लेकर आया हूँ और इस स्टॉक में हम ये देखेंगे कि इसकी जो सपोर्ट बन रही है वो कहाँ पे सपोर्ट बनती है, क्योंकि सपोर्ट जानना बहुत ज़रूरी है। बहुत लोगों को सपोर्ट सही तरीके से समझ में नहीं आता, वो सही तरीके से सपोर्ट को डिसाइड नहीं कर पाते हैं और उनका स्टॉप लॉस हिट हो जाता है। तो देखिए, चलिए सपोर्ट को देखते हैं और वीडियो को कोशिश करूँगा बहुत ही छोटी वीडियो, क्योंकि मार्केट अभी लाइव चल रही है और लाइव मार्केट में मैं आप लोगों को बता रहा हूँ करेंटली जो प्राइस चल रही है वो मोर देन फाइव परसेंट डाउन आ गई है। और अगर मैं लेटेस्ट स्विंग हाई की बात करूँ, जो भेल ने स्विंग हाई बनाई थी वो स्विंग हाई थी एट्टी रुपीज़ का। हमने पिछले महीने ही शायद देखा होगा, हाँ पिछले महीने एक दो महीने पहले एट्टी रुपीज़ के भाव हमने देखी थी क्यों, और उसके बाद कंटिन्यू फॉल आते जा रही है। और अगर मैं इस फॉल की रेंज को देखूं कि कितनी परसेंट तक ये फॉल आ चुकी है अपने हाई से, तो आप देखिए यहाँ पे जो फॉल आ चुकी है अब तक में वो मोर देन थर्टी परसेंट की फॉल आ गई है। तो ये काफ़ी ज़्यादा डिप आ गई है। पहले लोगों को लालच दिया इन्वेस्टर्स ने, प्राइजेस को ऊपर लेके गए। अगर आप इस प्राइजेस को देखेंगे तो एक मिनट में ज़रा जूम आउट करके आपको बेटर पिक्चर व्यू दिखाता हूँ। आप देखिए पहले जो है ये लॉन्ग टर्म का ब्रेकआउट दिया इसने, तो आपको मैं दिखाता हूँ कि किस तरह से इन्वेस्टर्स को फंसाया जाता है। आप देखिए मैंने एक ट्रेंड लाइन बनाता हूँ मैं, एक मिनट। आप देखिए ये जो ट्रेंड लाइन बनाया मैंने, ये ट्रेंड लाइन है। तो आप देखिए इस ट्रेंड लाइन पे कितनी जगह से रिस्पेक्ट कर रहा है। मैंने इस पॉइंट को बनाया, यहाँ पे रिस्पेक्ट किया, यहाँ पे रिस्पेक्ट किया, अगेन ये ट्रेंड लाइन को काफ़ी अच्छे से रिस्पेक्ट कर रहा है और इस ट्रेंड लाइन को यहाँ पे ब्रेक दिया। ये देखिए यहाँ पे ब्रेकआउट हुआ। लोगों को लगा यहाँ पे ब्रेक हो गया अब मार्केट ऊपर जाएगी, लेकिन मार्केट यहाँ पे सस्टेन ही नहीं कर पाई। अगर आप इसके प्राइस एक्शन को देखेंगे यहाँ पे तो आप देखिए यहाँ पे मार्केट को सस्टेन ही नहीं कर पाई, प्राइजेस प्राइजेस जो है वहाँ पे सस्टेन नहीं कर पा रही है। यहाँ पे मार्केट कंटिन्यू फॉल आते जा रही है। आप देखिए गैप डाउन ओपन हुआ और ये जो प्राइजेस जो गिर रही है इसके सबसे बड़े रीजन जो है इसके क्वार्टर के रिजल्ट्स। सब आ, मैंने बहुत लोगों के वीडियो में देखा, सबने इस बात को तो बताया कि जो भेल है वो क्वार्टर के रिजल्ट जो है वो नेगेटिव है, 447 करोड़ के लॉस में पोस्ट की। आ, आपने कितने भी, भी प्रीवियस वीडियो को देखना, बहुत सारे चैनल्स ने जो भेल के लिए बनाए थे वीडियो, उन्होंने सबने बोला कि लॉस पोस्ट की, अब वापस प्राइस नीचे जाएगा। लेकिन आप इस बात को समझो कि भेल की क्वार्टर रिजल्ट की ज़रा आप हिस्ट्री निकाल के देखोगे तो ये देखो इसकी हिस्ट्री है। मैं जून 2020 से 2021 एक साल का सिर्फ डाटा दिखा रहा हूँ क्वार्टर रिजल्ट्स में, तो आप इस बात को ज़रा यहाँ से ध्यान से देखिए।
मैं आपको प्रॉफिट आफ्टर टैक्स दिखा रहा हूँ, इस ये चीज़ आप देखिएगा। जून 2020 में जो थी, जून 2020 में जो लॉस थी वो माइनस नौ सौ करोड़, एट नाइन सेवन करोड़ की थी। लेकिन आज जून दिसंबर 2020 तक ये लॉसेस को बहुत हद तक कम कर दिया। जनवरी की जो क्वार्टर आती ना, मार्च के जो क्वार्टर आप देखते तो शायद भेल 2021 में प्रॉफिट में आ जाता, वो प्रॉफिट शो करता है। लेकिन जो पैंडेमिक आई, मार्च में जो लॉस आ गई सभी पूरे इंडस्ट्री को लॉकडाउन की वजह से जो लॉस हुआ, और भेल को भी थोड़ी सी नुकसान हुई, जिसकी वजह से ये माइनस वन थाउजेंड करोड़ का लॉस दिखाया भेल ने। और उसके बाद आप देखिए अभी जून की जो क्वार्टर है, अगेन वो अपने आधे लॉसेस को ख़त्म कर दिया। मार्च 2021 में पिछले क्वार्टर में माइनस वन थाउजेंड करोड़ की जो लॉस दिखाई इसने, और जून 2021 में माइनस फोर फोर फाइव, आधे से ज़्यादा लॉस को कम कर दिया इसने। और मुझे लगता है आने वाले दो से तीन क्वार्टर में ये भेल जो है अपना क्वार्टरली जो रिजल्ट देगा वो पॉजिटिव में रिजल्ट देगा, वो प्रॉफिट शो करेगा। मेरी बात आप मानो या ना मानो। और आने वाले जो टाइम है, जो इलेक्ट्रिक व्हीकल्स बनेंगे और इसके लिए चार्जिंग स्टेशन जो बनाएगा वो भेल के कोलैबोरेशन से ही बनाएगा, भेल इसमें एक्टिव पार्टिसिपेंट होगा। तो भेल को आप लॉन्ग टर्म के नज़र से देखिए, शॉर्ट टर्म के नज़र से मत देखिए। ये जो भेल की स्टॉक है शॉर्ट टर्म में हो सकता है कि ये नेगेटिव आ जाए। और अगर मैं सपोर्ट की बात करूँ, जो बहुत इंपॉर्टेंट सपोर्ट है वो यही लेवल है जहाँ पे मार्केट आज ट्रेंड कर रही है। इंपॉर्टेंट जो लेवल है वो है फिफ्टी फोर फोर्टी का, ठीक है। ये एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट सपोर्ट है, इम्पॉर्टेंट वाला सपोर्ट मैं बता रहा हूँ आपको। और इसके बाद जो इम्पोर्टेंट सपोर्ट बनता है वो ये वाला लेवल है फोर्टी थ्री ट्वेंटी का, ये सपोर्ट है। बट मुझे लगता है जो पुल बैक आएगा वो या तो फिफ्टी फोर फोर्टी वाले लेवल से पुल बैक आ सकती है, या फिर फाइनल जो है फोर्टी थ्री ट्वेंटी के लेवल से पुल बैक आ सकती है। और डेफिनेटली इसके अंदर पुल बैक आएगी। लेकिन आपको मैं ये बोलूँगा कि भेल में अगर आप ले रहे हो तो लॉन्ग टर्म के लिए लो, एज ए इन्वेस्टमेंट लो, शॉर्ट टर्म की ट्रेडिंग मत करो। हाँ, शॉर्ट टर्म में ट्रेडिंग अगर आपको प्रॉफिट होता है तो वो अलग बात है, लेकिन इसमें शॉर्ट टर्म के लिए ट्रेडिंग मत करो, लॉन्ग टर्म के लिए रखो। भेल बहुत ही अच्छा रिटर्न बनाएगा और मैं बहुत ही डेफिनेटली श्योर हूँ कि भेल वापस अपने हंड्रेड रुपीज़ के ऊपर ट्रेड करता हुआ आपको दिखेगा आने वाले सालों में। तो लॉन्ग टर्म की पर्सपेक्टिव से अगर आपके, आप इसके अंदर होल्ड करते हैं तो डेफिनेटली आपको मैं यही बोलूँगा कि इसके अंदर आपको होल्ड करनी चाहिए। और होल्ड करनी चाहिए तो सिर्फ और सिर्फ लॉन्ग टर्म के लिए मैं बता रहा हूँ। शॉर्ट टर्म में अगर आप अपना कैपिटल को नहीं फंसाना चाहते हैं तो जो मैंने आपको लेवल बताई शॉर्ट टर्म ट्रेडर्स के लिए फिफ्टी फोर फोर्टी का, यहाँ पे आप इसके नीचे स्टॉप लॉस लगा सकते हैं। और अगर आप थोड़ा देर और पेशेंस रख सकते हैं तो ये जो लेवल है फोर्टी थ्री की जो लेवल है, फोर्टी थ्री सेवेंटी का जो लेवल है, आप यहाँ पे भी स्टॉप लॉस रख सकते हैं। तो दो लेवल मैंने जो आपको बता दिए वो दो लेवल पे नज़र रखिएगा। और भेल के लिए मैं बता दूँ।
कि जहाँ तक मुझे उम्मीदें हैं अगले तीन से चार क्वार्टर मतलब एक साल में भेल जो है वो अपने प्रॉफिट्स को दिखाना शुरू कर देगा। आने वाले इसकी जो बैलेंस शीट है जो इतने सालों से नेगेटिव में थी अब वो पॉजिटिव की तरफ आ सकती है। तो मैं बस इशारा ही कर रहा हूँ, आगे आपकी मर्जी, आप क्या सोचते हैं। अगर आपकी ट्रेडिंग स्टाइल जो है वो शॉर्ट टर्म के लिए है, आप अपने कैपिटल को ज़्यादा दिन तक इसमें रख नहीं सकते हैं तो आप बेटर है यहाँ से एग्जिट कर लीजिएगा। साथ ही साथ अगर भेल से रिलेटेड और भी ज़्यादा आपको इन्फॉर्मेशन चाहिए होगा तो आप मेरे साथ मेरे टेलीग्राम चैनल से जुड़ सकते हैं या फिर चैनल के साथ भी बने रह सकते हैं। मैं यहाँ पे आपको अपडेट देता रहूँगा, तो इससे आपको ईजी होगी न्यूज़ के लिए। कुछ अच्छे फंडामेंटल्स वाले स्टॉक में अगर आप ट्रेडिंग करना चाहते हो तो मेरे साथ मेरे टेलीग्राम चैनल पे जुड़ जाओ। मैं वहाँ पे आपको अच्छे फंडामेंटल के स्टॉक्स बताता हूँ, वहाँ पे अच्छे आपके रिटर्न बन सकते हैं, more than five percent, more than ten percent के रिटर्न बनेंगे आपके। तो न्यू चैनल है अभी, अगर आप चाहो तो ऐड कर सकते हो। मैंने लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया, कमेंट में पिन कर दिया है। टेलीग्राम की लिंक अगर कमेंट में ओपन नहीं होती है तो वीपीएन ऑन कर लेना, वीपीएन लगाने के बाद ओपन लिंक हो जाएगी। तो टेलीग्राम एक अच्छा सोर्स है। अब मैं चाहता हूं कि आप वहां पे ज़रूर आओ, कुछ दिन रह के देखो, अगर आपको अच्छा नहीं लगे तो लीव कर लेना, आगे आपकी मर्जी। वीडियो अच्छी लगे तो कमेंट में ज़रूर बताएं।
देखिए, ये सब तो लोगों की सोच है, पर पैसा आपका है, दूसरे की सोच पे विश्वास नहीं कर सकते। बस आप अपना एनालिसिस कीजिए, आपको क्या लगता है आप डिसाइड कीजिए आप क्या करना चाहते हैं। अभी के लिए अगर बस मेरा वीडियो अच्छी लगे तो लाइक और सब्सक्राइब करके मोटिवेट ज़रूर कीजिए। जी आप डिसाइड करेंगे कि आपको बाय करना है या नहीं करना है, पैसा आपका है। मैं ये नहीं बोल रहा कि आप मेरे बताए गए शेयर्स पे बाय करें, आप अपना एनालिसिस खुद करें, आप अपने एडवाइजर से सलाह लें। अगर आपको लॉस या प्रॉफिट होता है तो इसमें मेरे या मेरे चैनल की कोई रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं होगी।